जय हिंद साथियों, मैं हूं अरुण कुमार, आप देख रहे हैं t2classes। जैसा कि हम पढ़ रहे थे भारत की आर्ट एंड कल्चर के अंतर्गत फेस्टिवल ऑफ इंडिया के बारे में हमने लास्ट वीडियो में पढ़ा, जहां हमने देखा था फेस्टिवल दो तरह के होते हैं, रिलीजियस फेस्टिवल धार्मिक यानी धार्मिक फेस्टिवल, और दूसरे होते थे सेक्युलर फेस्टिवल। तो आज हम उस, उसी वीडियो की क्रम में पढ़ेंगे secular festival of India, Bharat के सेक्युलर फेस्टिवल के बारे में जानेंगे इस वीडियो के अंतर्गत। तो देखिए सेक्युलर फेस्टिवल होते क्या हैं। Celebrated by the entire nation irrespective of their religious oblique denomination, मतलब के पूरे भारत के द्वारा, पूरे राष्ट्र के द्वारा या पूरे स्टेट के द्वारा इन त्योहारों को मनाया जाता है, उनके धर्म के अनुसार नहीं मनाया जाता है। मतलब किसी भी धर्म के वो लोग हों, किसी भी कम्युनिटी के वो लोग हों, वो सारे मिलके पूरा नेशन या पूरा राज्य इस पर्टिकुलर त्यौहार को मनाता है, उसे कहते हैं हम सेक्युलर फेस्टिवल। ये धार्मिक फेस्टिवल नहीं होते हैं। मैं जो नोट्स बना रहा हूँ आर्ट एंड कल्चर के, उसका रेफरेंस मैं ले रहा हूँ नितिन सिंघानिया की आर्ट एंड कल्चर की बुक से, ये आपको पता होना चाहिए। तो देखिए फेस्टिवल, यहाँ पे मैंने कुछ फेस्टिवल लिखे हुए हैं, ये उनकी लोकेशन लिखी हुई है और उन फेस्टिवल के बारे में कुछ फैक्ट्स लिखे हुए हैं। हम बात कर रहे हैं सेकुलर फेस्टिवल की, जिसमें सबसे पहले गंगौर फेस्टिवल। कई बार मैं इसके बारे में आपको बता चुका हूँ, कई बार एग्जाम में पूछा जा चुका है। गंगौर फेस्टिवल जो है वो राजस्थान का फेस्टिवल है, सेकुलर फेस्टिवल है और इसको स्प्रिंग फेस्टिवल के नाम से भी जाना जाता है, स्प्रिंग फेस्टिवल। और विशेष रूप से ये जो in honour of the goddess Parvati, जो पार्वती देवी हैं उनके सम्मान में ये फेस्टिवल मनाया जाता है। बेसिकली इस फेस्टिवल के अंतर्गत फोक डांस भी किए जाते हैं राजस्थान के गंगौर फेस्टिवल के अंतर्गत। और रिच ट्रेडिशनल कल्चर जो है राजस्थान की लेडीज़ की जो रिच ट्रेडिशनल कल्चर है उसके बारे में भी इस फेस्टिवल में डेमोन्स्ट्रेशन किया जाता है। तो रिच ट्रेडिशनल कल्चर से संबंधित है, फोक डांस किए जाते हैं and in honour of the goddess Parvati मनाया जाता है गंगौर फेस्टिवल राजस्थान में। और ये एक सेक्युलर फेस्टिवल है, सभी धर्म के लोग, सभी कम्युनिटी के लोग इस फेस्टिवल को मिलजुल कर मनाते हैं। खजुराहो डांस फेस्टिवल, जैसे नाम से पता चल रहा है खजुराहो मध्य प्रदेश में है, तो ये मध्य प्रदेश का फेस्टिवल होगा खजुराहो डांस फेस्टिवल। ये 1975 से शुरू किया गया मध्य प्रदेश सरकार के द्वारा और इस फेस्टिवल का उद्देश्य था to promote the tourism of the state, यानी मध्य प्रदेश राज्य के टूरिज्म को प्रमोट करना। फेस्टिवल का नाम है खजुराहो डांस फेस्टिवल, सभी कम्युनिटी के लोग मिलकर मनाते हैं। तीज, तीज के बारे में आपने सुना होगा, तीज पर महिलाएं व्रत रखती हैं। नॉर्थ इंडिया का विशेष रूप से त्यौहार है, हालांकि नॉर्थ इंडिया से दूसरी जगह भी ये मनाया जाता है, बिहार में, उत्तर प्रदेश में, मध्य प्रदेश वाले क्षेत्र में तीज मनाया जाता है, आपको पता होगा इसके बारे में ज़रूर। अगला हमारा फेस्टिवल है शेर ए गुल फरासोन, ओल्ड दिल्ली का ये फेस्टिवल है, शेर ए गल फरोसन, सेल शेर ए गल फरोसन।
Annual festival of the flower, जो फूल हैं उन फूलों का, जो हमारे फूल होते हैं उन फूलों का ये एनुअल फेस्टिवल है सेरे गल्फरोसन। और आल्सो कार्ड, इसको हम आल्सो कार्ड एज फूल वालों की सैर, इस फेस्टिवल का दूसरा नाम भी है जिसको हम कहते हैं फूल वालों की सैर। फूल वालों की सैर जो है वो भी इसी फेस्टिवल का नाम है, फूल वालों की सैर, सैरे गल्फ रोशन। आपको बिल्कुल याद रखना है, इसी तरह से याद रखना है जैसे मैं आपको बता रहा हूँ, सैले सै सैरे गल्फ रोशन, ओल्ड दिल्ली। चलिए अगले त्यौहार, अगले त्यौहार की तरफ चलते हैं। हम पढ़ रहे हैं secular festival of India. Thyagaraj Aradhana, Thyagaraj Aradhana, इस फेस्टिवल के नाम से पता चल रहा है ये किसी की आराधना हो रही है। किसकी आराधना हो रही है? त्यागराज की आराधना हो रही है। त्यागराज कौन थे? तो त्यागराज जो है एक फेमस तमिल साधु, तमिल सेंट हुए हैं, वो हैं त्यागराज। तो त्यागराज ने, त्यागराज जैसे मैंने आपको बताया फेमस तमिल सेंट हैं, तो तंजावुर तमिलनाडु में ये फेस्टिवल मनाया जाता है। कौन सा? त्यागराज आराधना तंजावुर तमिलनाडु में है। To commemorate the Samadhi day of the famous Tamil saint Thyagaraj. Thyagaraj जो फेमस तमिल सेंट थे, उन्होंने आज इसी दिन, जिस दिन समाधि ली थी, उसी के उपलक्ष्य में त्यागराज आराधना एक सेक्युलर फेस्टिवल तंजावर तमिलनाडु में सेलिब्रेट किया जाता है। रक्षाबंधन आपको पता होगा पूरे भारत में सभी कम्युनिटी के लोग मिलकर बनाते हैं। और रक्षाबंधन का मतलब होता है मीन्स, इसका मतलब होता है बॉन्ड्स ऑफ प्रोटेक्शन, यानी कि रक्षा का बंधन, रक्षाबंधन। भाई बहनें जो हैं भाइयों की कलाई पर राखी बांधती हैं और उनसे उसके बदले में अपनी रक्षा का वचन लेती हैं। त्यौहार का नाम है रक्षाबंधन, ये एक सेक्युलर फेस्टिवल है। अगला फेस्टिवल है हमारा ओनम। ओनम जो है वो केरला में मनाया जाता है, केरला का फेस्टिवल है। और ओनम एक हार्वेस्ट फेस्टिवल है। हार्वेस्ट फेस्टिवल से मतलब होता है जब फसल की कटाई की जाती है, फसल पक जाती है, तो उस फसल के पकने की खुशी में, अच्छी फसल होने की खुशी में एक फेस्टिवल मनाया जाता है, उसे हम हार्वेस्ट फेस्टिवल कहते हैं। तो ओणम केरला का हार्वेस्ट फेस्टिवल है, ठीक उसी तरह से पोंगल तमिलनाडु का हार्वेस्ट फेस्टिवल है। दोनों आप याद रखेंगे, ओणम केरला का हार्वेस्ट फेस्टिवल है, पोंगल तमिलनाडु का हार्वेस्ट फेस्टिवल है। और ऐसे ही मैं आपको जब फोक डांस ऑफ इंडिया में बताया था, उसमें जवारा, जवारा जो फोक डांस था वो भी एक फेस्टिवल डांस था, मैं आपको वहाँ पे बताया था, जो कि मध्य प्रदेश का था। सरहुल बहुत बार एग्जाम में पूछा गया है, सरहुल कहाँ का फेस्टिवल है? तो सरहुल झारखंड का फेस्टिवल है और ये सेक्युलर फेस्टिवल है, सभी कम्युनिटी के लोग मिलजुल के मनाते हैं सरहुल। सरहुल झारखंड का फेस्टिवल है। क्यों? New year of the tribal of the Jharkhand. Jharkhand के जो आदिवासी हैं वो अपने नए साल को इसके नाम से, सरहुल नाम से मनाते हैं। अगला जो नया साल का फेस्टिवल है वो भारत के अलग-अलग हिस्सों में अलग-अलग नाम से मनाया जाता है।
Celebrated under different names, ये मनाया जाता है। नया साल का पर्व क्यों मनाया जाता है, ऐसा लिखा हुआ है बुक में। Lord Brahma began the creation of the world on this day. नए साल के दिन ही भगवान ब्रह्मा ने इस दुनिया को बनाना शुरू किया था। अब नए साल को किस किस स्टेट में किस किस नाम से जाना जाता है, ये क्वेश्चन एग्जाम में पूछा गया है, मैच द फॉलोइंग में भी आया, आपको पता होना चाहिए। महाराष्ट्र में नए साल के पर्व को गोधी पावा के नाम से मनाया जाता है। गोधी पावा, गोधी पावा महाराष्ट्र। केरला में विशु के नाम से मनाया जाता है, केरला के में विशु। तमिलनाडु में पुथंडू, पुथांडू, पुथांडू के नाम से तमिलनाडु में नए साल को मनाया जाता है। उगाड़ी, उगाड़ी के नाम से आंध्र प्रदेश और कर्नाटका में नए साल को मनाया जाता है उगाड़ी के नाम से। और नभा वर्षा, नभा वर्षा देखिए नव वर्ष को ही नभा वर्षा बोला गया है, तो वेस्ट बंगाल में मनाया जाता है इस नाम से। ये क्वेश्चन मैच द फॉलोइंग में कई बार पूछा गया है कि भारत के अलग अलग स्टेट में नए साल के पर्व को किस नाम से मनाया जाता है। गोडी पावा महाराष्ट्र में, विशु केरला में, पुथांडू तमिलनाडु में, उगाड़ी आंध्र प्रदेश और कर्नाटका में, और नव वर्षा वेस्ट बंगाल में। आई होप वीडियो में दी गई जानकारी आपको पसंद आई होगी। मिलते हैं ऐसी अगली आर्ट एंड कल्चर से रिलेटेड वीडियो में। तब तक आप खुश रहें, मुस्कुराते रहें और मेरे साथ नोट्स ज़रूर बनाते रहें। जय हिंद, जय भारत।